हेलो गाइस, इस पार्ट के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि जब से तॉन टेररिस्ट्स की कैद से बाहर निकला था, उसकी हालत बिगड़ती चली जा रही थी। इसी बीच उसे ठीक से ना तो वैक्सीनेशन मिली थी, ना ही उसका ट्रीटमेंट हुआ था। ये सब देखने के बाद डॉक्टर आयरीन बहुत डिसअपॉइंट हो जाती हैं। वो कहती है कि अगर मैं टाइम में वापस जा सकती तो मैं इस प्रोजेक्ट को ही रिवर्स कर देती। इसकी वजह से मैंने हर प्यारे को खोया है, अपने डैड को, बेस्ट फ्रेंड को, सारे कोलीग्स को खो दिया। यहाँ पे करण उसे समझाता है, कहता है कि ये इस वजह से नहीं है बल्कि तुमने तो लोगों की भलाई के बारे में सोचा, और ये मत भूलो कि यही प्रोजेक्ट तुम्हारे डैड की भी उम्मीद थी। जिन्होंने गलत किया वो लोग ब्लैक आयरन थे, तुम नहीं। और उसके बाद उन्हें पता चलता है, डॉक्टर ने बताया था कि डेथ एक्स के कुछ ट्रेसेस तॉन की बॉडी में भी पाए गए हैं। इसका मतलब है कि उसके ऑर्गन्स ख़राब हो रहे हैं और उसके पास जीने के लिए ज़्यादा समय नहीं है। अब ये सुनने के बाद करण और आयरीन उसका आखिरी सपना पूरा करने के लिए उसे मिलिट्री एयरबेस ले जाते हैं। वो फाइटर पायलट बनना चाहता था। करण ने उससे वादा किया था वो उसे फाइटर जेट दिखाता है। उसने उसके लिए स्पेशल परमिशंस भी ली हुई थी, तो वो उसे उसमें बिठाता भी है। और ये सारा कुछ करके तॉन बहुत खुश होता है। उसका सबसे बड़ा सपना आज पूरा हो गया था। उसके बाद करण उसे सैल्यूट भी करता है और उसको एक निक नेम देता है। जैसे करण का थंडर था, वो उसे नाडिया का निक नेम देता है। लेकिन थोड़ी देर बाद तॉन की हालत ख़राब हो जाती है। वो बहुत थक गया था। आयरीन के पास आकर कहता है कि मैं सोना चाहता हूँ, अब रेस्ट करना चाहता हूँ, लेकिन मेरा दिल करता है मैं सपनों में भी सिर्फ आज का ही दिन देखूं, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी का सबसे प्यारा दिन था। और उसके बाद करण और आयरीन की आंखों में भी आंसू आ जाते हैं जब तॉन आयरीन के कंधे पर सर रख के हमेशा के लिए सो जाता है। आयरीन बहुत दुखी हो गई थी। उसने एक एक करके अपने सारे प्यारों को खो दिया था। अब उसके पास कोई भी नहीं बचा था सिवाय करण के। वो उसे हक करती है और कहती है, मैं तुम्हें कभी भी नहीं खोना चाहूंगी, सिर्फ एक तुम ही बचे हो। और उससे वादा लेती है कि तुम मेरे साथ हमेशा रहोगे। अब थोड़े दिनों बाद आहिस्ता आहिस्ता आयरीन ने रिकवर कर लिया था और कमांडर थोंग उसे न्यूज़ देता है कि मिनिस्टर ने आयरीन के उसी research प्रोजेक्ट को रीस्टार्ट करने का ऑर्डर दे दिया है। आयरीन का यही सपना था वो अपने डैड के मिशन को पूरा करे। यहाँ पर काफ़ी दिनों बाद एक सरप्राइज आता है जब कैप्टन करण की मम्मी अचानक से पहुंच जाती हैं। वो बहुत खुश थी, उन्हें पता चल गया था कि ये सब मिशन का हिस्सा था और उनका बेटा एक मिशन में सक्सेसफुल रहा है। उसकी तारीफ करते करते वो एकदम उसे मारने लगती हैं कि ये शादी और वाइफ वाली एक्टिंग तुमने इतनी अच्छी कैसे कर ली, तुम सोल्जर हो कि एक्टर। यहाँ पर आयरीन उन्हें समझाने के लिए एक दफ़ा आंटी शब्द बोलती है कि उनको बहुत गुस्सा आ जाता है। वो कहती है नहीं, तुम मुझे मम्मी बोलोगी, क्योंकि मैंने फैसला कर लिया है मेरी बहू कोई और नहीं बल्कि तुम ही बनने वाली हो। और उसके बाद वो आयरीन को उसका रूम भी दिखाती हैं। वो चाहती थी कि आयरीन अब उन्हीं के साथ उनके घर पर ठहरे। एक्चुअली डॉक्टर पार्ट ने सारी डिटेल्स उनको बता दी थी कि कैसे नाटक करते करते इन दोनों का प्यार असली में बदल गया। मम्मी को एक्चुअली बहुत अफसोस था कि जिस तरह से आयरीन का एक एक करके सारे प्यारे खो गए थे और अब उसका दुनिया में कोई नहीं था। वो कहती हैं कि मैं तुम्हारी मामा हूँ, तुम मुझे करण की तरह मॉम बुलाया करो, इसलिए अपने अकेले घर में रहने की बजाय तुम हमारे साथ रहो।
अब उनके जाने के बाद आयरीन सारा गुस्सा करण पर निकालती है कि तुम्हें मुझे पहले इस सिचुएशन के बारे में बताना चाहिए था, मैं सरप्राइज थी, मैं क्या बोलती मुझे कुछ नहीं पता चला। यहाँ पर उनके कुछ स्वीट मोमेंट्स आते हैं और उन्हीं के बीच आयरीन करण को रेड सिग्नल दिखा देती है और कहती है ये सब तो मिशन का हिस्सा था, मिशन ओवर, तो सब कुछ दोबारा से स्टार्ट होगा। अगर तुम्हें मुझे पटाना है तो मुझे कोर्ट करना पड़ेगा फिर से। उसके बाद नेक्स्ट डे से आयरीन ने अपनी एक टीम बना ली थी और उसकी एक नई research लैब भी तैयार हो चुकी थी जिसमें वो अपना काम स्टार्ट कर देती है। वो बहुत मेहनत कर रही थी फिर से कैंसर पेशेंट्स के लिए दवाई बनाने की खातिर। इसी तरह समय गुजरता चला जाता है। करण उसे बहुत कहता था कि तुम रेस्ट किया करो, लेकिन वो अपनी हेल्थ का, नींद का ख्याल भी नहीं रखती थी। आज करण ज़बरदस्ती उसे बिठाई रखता है और कहता है कि तुम्हारा जो प्रोजेक्ट है उसका रिजल्ट सक्सेसफुल आया है, इसीलिए इसी सेलिब्रेशंस की खुशी में तुम बहुत सारा रेस्ट करोगी और आज तुम मेरे साथ डेट पर जाने वाली हो। और फिर वो दोनों ऐसे प्रिटेंड करते हैं कि जैसे पहली दफ़ा मिले हों। करण उसे कहता है तुम्हें पहले भी देखा हुआ लगता है, मेरे जैसा हैंडसम फेस तुम भूली तो नहीं होगी। और उसके बाद एक वेट्रेस के थ्रू उससे उसका लाइन आईडी भी मांगता है, जिसको आयरीन एक फार्मूला की शक्ल में उसे भेज देती है। अब केमिकल फार्मूला उसे कहाँ समझ आने वाला था। वो कहती है कि यही पजल है, अगर इसमें से तुम मेरा लाइन आईडी निकाल लो तो फिर मेरी तरफ से यस समझना, वरना नो है। अब करण की हेल्प करने उसके सोल्जर्स भी आ जाते हैं और थोड़ी देर बाद ही आयरीन को एक मैसेज आता है, करण उसे लाइन आईडी पर हाय बोल रहा था। सब कुछ इतना अच्छा जा रहा था, लेकिन अचानक से सायूरी की एंट्री होती है जो कि ब्लैक आयरन से थी। आयरीन फौरन से जाती है और करण को ये बताती है। वो लोग ढूंढते हैं पर कहीं पर कोई नजर नहीं आता। उन्होंने तो समझा था कि उन्होंने ब्लैक आयरन को ख़त्म कर दिया है, लेकिन वो वापस कैसे आ गए। इतने में कैप्टन करण को एक इन्फॉर्मेशन मिलती है, एक इमरजेंसी थी। एक गवर्नमेंट की एजेंसी में ब्लैक आयरन ने हमला करके लोगों को हॉस्टेज बनाया हुआ था। अब यहाँ पर करण भी अपनी टीम के साथ वहाँ जाता है। आयरीन भी अंदर जाने की जिद करती है क्योंकि उसे लगता था कि सायूरी ने जानबूझकर अपना आप उसे दिखाया है, क्योंकि वो वहाँ उसे कुछ बुलाकर दिखाना चाहती है। वेल, वो लोग अंदर जाते हैं। एक पॉइंट पर सायूरी के साथ आमने सामने हो जाती है। यहाँ पर उनकी थोड़ी सी फाइट भी होती है, लेकिन इसी बीच आयरीन को पता चलता है कि उसके डैड जिंदा हैं और इसी बिल्डिंग में हैं और ये सारा कुछ ब्लैक आयरन का प्लान था। उनकी सीक्रेट बेस में कुछ भी तबाह नहीं हुआ था, बल्कि डेथ एक्स भी उन्हीं के पास है अभी तक। और उसके बाद आयरीन कैप्टन करण को ये सारा कुछ बताती है और वो लोग डॉक्टर चिट को तलाश करने में लग जाते हैं। डॉक्टर चिट को उन्होंने उस कमरे में बंद किया हुआ था जहां से पूरी बिल्डिंग की वेंटिलेशन जाती थी। उनकी हेल्थ कंडीशन बहुत ख़राब थी और वो बताते हैं कि ये सारा डेथ एक्स का वेपन है और उसे उन्होंने कनेक्ट किया हुआ था उनकी हार्ट बीट के साथ। जैसे ही उसकी दिल की धड़कनें ख़त्म होंगी, डेथ एक्स की गैस सारी बिल्डिंग में फैल जाएगी और सब लोग तड़प तड़प कर मर जाएंगे। आयरीन ने बहुत मुश्किल से खुद को संभाला था, लेकिन आज फिर से उसे अपने डैड सामने नजर आते हैं और वो भी इस हालत में। उसे वही सारी तकलीफ दोबारा से बर्दाश्त करनी होगी।
वो बहुत रोती है, तड़पती है। यहाँ पर डॉक्टर चिट कैप्टन करण से वादा लेते हैं कि तुम मेरी बेटी आयरीन का ख्याल रखोगी। आयरीन तो वहाँ से निकलना नहीं चाहती थी, बहुत रोती है, लेकिन यहाँ पर उसके डैड उसे रोक कर कहते हैं, आयरीन याद रखना, तुम मेरी आखिरी उम्मीद हो, तुम्हें ज़िंदा यहाँ से निकलना है और जो मिशन मेरा रह गया था उसे तुमने पूरा करना है। अब कैप्टन करण ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उस बिल्डिंग से रेस्क्यू करना चाहता था, लेकिन उसे उसके कमांडर का फ़ोन आता है जो उसे कहते हैं कि ज़्यादा समय नहीं बचा, जो थोड़े बहुत लोग रह गए हैं उनको छोड़ो और तुम बाहर निकलो। लेकिन करण को ये एक्सेप्ट नहीं था। यहाँ पर उसका फ्रेंड खानीन कहता है, ठीक है फिर करण, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगा, और उसके साथ ही वो करण को पीठ पर वार करके बेहोश कर देता है। एक्चुअली यही उसकी हेल्प थी कि वो इस बिल्डिंग से करण को ज़िंदा ले जाना चाहता था। आयरीन भी बहुत रेजिस्ट कर रही थी तो कमांडोज को उसे भी बेहोश करके बाहर ले जाना पड़ता है। और फिर इसके साथ ही डॉक्टर चिट की सांसें बंद हो जाती हैं और फिर वो जहरीली गैस सारी फिज़ा में फैल जाती है और बिल्डिंग के बाहर भी आने लग जाती है। अब तो थाईलैंड में एक तरह से इमरजेंसी ही लग गई थी। वो लोग अपने बेस्ट कमांडोज को डिफरेंट पोजीशन से वापस बुलाने को कहते हैं, क्योंकि अब ये मिशन सबसे इम्पॉर्टेंट था, उन्हें इस बायोलॉजिकल वेपन को ख़त्म करना था। हर कोई डर रहा था, जबकि ब्लैक आयरन बहुत खुश थे। उन्हें दुनिया के सामने अपना डर और अपना खौफ बिठाना था, जो करने में कामयाब हो गए थे। उस गैस ने ना सिर्फ बिल्डिंग में बल्कि बिल्डिंग से बाहर भी एक किलोमीटर के रेडियस में अपनी तबाही मचाई थी। जेसन साफ साफ कहता है कि ये सब मैंने इसलिए किया था क्योंकि मिलिट्री ने मेरी सीक्रेट बेस को तबाह करने की कोशिश की थी, ये उसका बदला है। अब उनके देश का प्रधानमंत्री यही कहता है कि सबसे पहले हम सबको यूनाइटेड होना पड़ेगा, तभी हम इनको हराने में कामयाब होंगे। एक्चुअली डेथ एक्स जो करना चाहते थे उसमें तो वो कामयाब हो चुके थे। अब वो महंगे दामों अपना बायोलॉजिकल वेपन दुनिया को बेचेंगे और हर कोई उनसे डरेगा, यही वो चाहते थे। लेकिन डॉक्टर आयरीन बेचारी की कंडीशन फिर से बहुत ख़राब थी। वो उसी सदमे से दूसरी दफ़ा गुजरी थी और साथ ही साथ उसे गुस्सा भी था क्योंकि उसके डैड को वहाँ पर मरने के लिए छोड़ दिया गया। उसका तो दिल था कि वो अपने डैड के साथ ही रहती और ख़ुद भी वहाँ ख़त्म हो जाती, लेकिन यहाँ पर सोल्जर सारीन आकर उसे समझाती है और कहती है कि लाइफ चलनी चाहिए, दूसरों के साथ हम खुद को ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन आयरीन कुछ भी समझने वाली नहीं थी। वो कहती है कि मैं थक चुकी हूँ अपनों को खो खो के, अब मैं सबसे दूर जाना चाहती हूँ, अकेली रहना चाहती हूँ। अब इसके बाद क्या होगा, ब्लैक आयरन को कैसे काबू किया जाएगा? गाइस ये पार्ट तो अब यहीं पर ही ख़त्म होता है। आपको ये ड्रामा कैसा लगा है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और इसके साथ साथ ये भी बताएं कि कौन सा जनरा आपको सबसे ज़्यादा पसंद आता है। कॉमेडी रोमांटिक, मिस्ट्री रोमांटिक, थोड़ा सस्पेंस हो या एक्शन होना चाहिए, revenge love story, hate to love, school love story या फिर बॉस एम्प्लॉय। आपका फेवरेट कौन सा है मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching. Stay connected for next part. Bye bye.